फाइनली ओप्पो वालों ने अपने Oppo Reno 7 5G के अंदर ColorOS 13 based on Android 13 का ओपन बीटा फॉर्म जो है रिलीज किया था और इस फॉर्म को जो जो यूजर ने फिल किए और जिसका फॉर्म अप्रूव हुआ उसको यहाँ पर अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको F dot thirty five का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है five point fifty three G B का है और ये आपको ColorOS 13 के अपडेट के साथ बीटा वर्जन देखने को मिल जाता है। तो ये रहा इसका बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस और अब बात करते हैं इसके लुक्स और ओवरव्यू की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे ColorOS 13 के अपडेट के साथ इसका होम स्क्रीन जो है कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, जो कि सेम ColorOS 12 की तरह ही देखने को मिलता है। बस यहाँ पर जो आइकन्स वगैरह है उसको थोड़ा बहुत चेंज करके एक्वामॉर्फिक डिजाइन के साथ यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया है। साथ ही दोस्तों ये ColorOS 12 से और भी बेटर, स्मूथ और फास्टर देखने को मिलता है। बात की जाए इसके ऐप ड्रावर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो ऐप ड्रावर है same to same ColorOS 12 की तरह ही देखने को मिलता है। इसमें यहाँ पर कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है, केवल जो आइकन्स है वो एक्वामॉर्फिक डिजाइन के अनुसार यहाँ पर थोड़ा चेंज देखने को मिलता है, बाकी जो है आपको सेम देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन पैनल या नोटिफिकेशन ड्रावर का। यहाँ पर देखेंगे इसका जो नोटिफिकेशन पैनल है वो पूरे के पूरे चेंज देखने को मिलता है। ColorOS 12 से यहाँ पर पूरे के पूरे डिफरेंट देखने को मिलता है। यहाँ पर ऊपर देखेंगे तो आपको दो बड़ा बड़ा टोगल्स, मोबाइल डेटा और वाईफाई का देखने को मिलता है। साथ ही आपको अलग से म्यूजिक कंट्रोल का एक बड़ा सा टोगल देखने को मिलता है, जिसको आप अपने अनुसार इसको अरेंज भी कर सकते हैं। हॉरिजेंटल से वर्टिकल और वर्टिकल से हॉरिजेंटल अरेंज कर सकते हैं। साथ ही आपको नीचे की साइड में आपको छोटा-छोटा टोगल्स जो है सेम देखने को मिलता है। दोस्तों ये नोटिफिकेशन पैनल मेरे को काफी पसंद आया, आपको कैसे लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग यूआई का। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों इसका सेटिंग यूआई कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, जो कि थोड़ा बहुत चेंजेस के साथ यहाँ पर देखने को मिलता है। साथ ही इसके आइकन्स वगैरह के कलर्स वगैरह उसको थोड़ा बहुत चेंज किए हैं। साथ ही किसी किसी फीचर्स का उसका नेम वगैरह को चेंज कर दिए हैं, बाकी जो फीचर्स सेम देखने को मिलता है। इसके साथ ही यहाँ पर जो कार्ड्स के रूप में या बड़े-बड़े टोगल्स के रूप में अरेंज किए हैं वो काफी कूल लुक देखने को मिलता है, काफी मिनिमलिस्टिक सा इसको अरेंज किए हैं। तो यहाँ पर बेटर लुक के साथ आपको सेटिंग यूआई देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर अबाउट डिवाइस का। यहाँ पर देखेंगे आपको अबाउट डिवाइस कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर पूरे के पूरे चेंज देखने को मिलता है। यहाँ ऊपर की साइड में बड़े टोगल्स में कलर ओएस बड़ा सा लिखा हुआ है, साथ ही आपको छोटा सा लिखा हुआ कलर ओएस 13.0 भी देखने को मिलता है। इसके नीचे आपको वर्जन देखने को मिल जाता है, बीटा वर्जन है कि ऑफिशियल वर्जन है कि ट्रायल वर्जन, इस टाइप से वर्जन देखने को मिल जाता है। और इसके जस्ट नीचे आपको दो छोटा टॉगल्स देखने को मिलता है, जिसमें आपको डिवाइस नेम और स्टोरेज देखने को मिलता है। उसके जस्ट नीचे आपको बड़ा सा टॉगल्स में बाकी मॉडल्स के डिटेल देखने को मिल जाते हैं, जहां पर आपको models name, processor name, battery capacity, screen size, RAM और कैमरा वगैरह का पूरे के पूरे स्पेसिफिकेशन यहां पर देखने को मिल जाता है। बात की जाए इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की तो यहीं पर ही आप देख सकते हैं, इसमें आपको एंड्रॉयड 13 देखने को मिलता है और फिफ्थ सितंबर 2022 के साथ latest enhance Android security patch देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर बैटरी के सेक्शन में। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों इसका जो बैटरी सेक्शन है या बैटरी यूआई है आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, जो कि थोड़ा बहुत चेंजेस के साथ देखने को मिलता है। यहाँ पर ऊपर देखेंगे तो आपको बैटरी परसेंटेज के बड़ा सा टोगल्स देखने को मिल जाता है। हालांकि दोस्तों ये कलर ओएस 12 से थोड़ा छोटा है, लेकिन बड़ा सा अभी भी देखने को मिलता है। और साथ ही जो कलर ओएस 12 में ग्राफ्स जो है नीचे की साइड था उसको ऊपर के साइड अरेंज कर दिया है और उसके जस्ट नीचे battery uses apps, power saving mode, optimize night charging वगैरह का यहाँ पर फीचर्स देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस टाइप से आपको कलर ओएस 13 में बैटरी यूआई देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर पर्सनलाइजेशन का। यहाँ पर दोस्तों जो पर्सनलाइजेशन का नेम है उसको चेंज करके वॉलपेपर एंड स्टाइल कर दिया है। यहाँ पर दोस्तों जो पर्सनलाइजेशन है उसको थोड़ा बहुत चेंज करके यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया है, केवल यहाँ पर फीचर्स वगैरह को आगे पीछे ऊपर नीचे ही किया है। साथ ही दोस्तों यहीं पर ही आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको न्यू ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलता है, इनसाइड होम्स वगैरह करके यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। बाकी जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है वो same to same colour OS 12 की तरह ही देखने को मिलता है। इसके अलावा यहीं पर ही आपको कलर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको न्यू कलर ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कॉस्टेल आल्पिन ट्रेंडी करके न्यू कलर नेम या फिर न्यू कलर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी जो वॉलपेपर कलर पिकिंग है उसका थोड़ा लेआउट चेंज किया है, साथ ही कस्टम कलर्स का भी यहाँ पर लेआउट जो है चेंज कर दिया है। बाकी आपको सेम कलर ऑप्शन देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहीं पर ही आपको आइकन स्टाइल देखने को मिल जाता है, जो कि सेम ColorOS 12 की तरह ही देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक मैच वॉलपेपर कलर्स का न्यू ऑप्शन ऐड कर दिया है, जिसको अगर आप ऑन करते हैं तो आपका जो वॉलपेपर सेट है उसके हिसाब से जो आइकन्स का कलर है वो यहाँ पर चेंज हो जाता है। और ये फीचर्स दोस्तों एंड्रॉयड 13 का मटेरियल यू फीचर्स है, जिसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहीं पर ही आपको फिंगरप्रिंट का न्यू आइकन स्टाइल देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों इसका जो एनिमेशन वगैरह है वो भी थोड़ा बहुत चेंज देखने को मिलता है। उसी के साथ यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट आइकन का नेम है उसको भी शो कर दिया है, जो कि पहले यहाँ पर देखने को नहीं मिलता था, जिसको यहाँ पर शो कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहीं पर ही आपको एज लाइटिंग का फीचर्स देखने को मिल जाता है। हालांकि दोस्तों ये सेम ColorOS 12 की तरह ही देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर इनकमिंग कॉल को ऑन करने के लिए एक चेक बॉक्स ऐड कर दिया है, जिसको अगर आप चेक करते हैं तो आपको जो इनकमिंग कॉल आएगा उसमें आपको एज लाइटिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बाकी जो एज लाइटिंग का कलर्स है वो सेम देखने को मिलता है। तो आपको ColorOS 13 के अपडेट के बाद कुछ इस टाइप से पर्सनलाइजेशन सेक्शन या फिर वॉलपेपर एंड स्टाइल देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहाँ पर दोस्तों ColorOS 13 में सेल्फ ऑप्शन को ऐड कर दिया है, जो कि ऑक्सीजन ओएस और वन प्लस का सेल्फ फीचर्स है, जिसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। अगर दोस्तों आप सेल्फ ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो ऊपर से स्वाइप करने पर आपको सेल्फ का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि गूगल असिस्टेंट क्विक ग्लेंस की तरह ही देखने को मिलता है। और अगर दोस्तों आप नोटिफिकेशन ड्रावर सेलेक्ट करते हैं तो आप नीचे की साइड स्वाइप करने पर आपको सिंपल नोटिफिकेशन पैनल या नोटिफिकेशन ड्रावर देखने को मिलता है। तो इस फीचर्स को भी यहाँ पर ऐड कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों पावर मेनू का। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से ColorOS 13 में पावर मेनू देखने को मिलता है, जो कि आपको सिंपल सा देखने को मिलता है। साथ ही ऊपर में आपको लॉक स्क्रीन और नीचे की साइड आपको इमरजेंसी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और ये पावर मेनू दोस्तों पहले ColorOS में देखने को मिलता था, जिसको यहाँ पर न्यू करके आपको ColorOS 13 में देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए ColorOS 13 के अपडेट के बाद बग्स की, तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये अभी ट्रायल वर्जन और बीटा स्टेज में है, जिसमें आपको बहुत सारे बग्स देखने को मिल जाते हैं। हालांकि दोस्तों ट्रायल वर्जन से काफी कम देखने को मिलता है बीटा में, लेकिन अभी भी बग्स देखने को मिलता है, जैसे कि काफी ज्यादा battery draining, over heating, lagging issue, apps crashing issue, camera जो है फेडेड हो जा रहा है। तो इस टाइप से काफी ज्यादा बग्स देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों आप इस बग्स को रिपोर्ट भी कर सकते हैं, जिससे कि आगे आने वाले अपडेट में ये धीरे-धीरे फिक्स हो जाए।
रिपोर्ट करने के लिए आपको सिंपल सा star hash eight double zero hash करके डायल करना है, जहां पर आपको सभी फीचर्स का लिस्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों जिन फीचर्स में आपको बग्स देखने को मिलता है उसको सेलेक्ट करके डिस्क्रिप्शन में बग्स का डिटेल लिखना है, और नहीं तो दोस्तों आप कैप्चर लॉग में जाकर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके भी आप बग्स का डिटेल दे सकते हैं। जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपका जो बग्स का रिपोर्ट है वो ओप्पो वाले को या ColorOS वाले को मिल जाएगा, जिससे कि आगे आने वाले अपडेट में धीरे-धीरे इसको फिक्स कर देंगे। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।